नमस्कार, मैं सूरज कुमार झा आप तमाम दर्शकों का फिर से एक बार स्वागत करता हूं बिहार दैनिक न्यूज़ चैनल पे। अभी हम उपस्थित हैं जलकौड़ा में, जो कि छोटा सा मार्केट है और उस मार्केट में एक यूथ क्लब है जलकौड़ा का। हम वहां पे उपस्थित हैं और हम चर्चा करने आए हैं आगामी चुनाव पे। जो आगामी जो चुनाव है हमारे सर पे, और इस चुनाव से पहले जो भी हमारे प्रतिनिधि गण रहे हैं, पोस्ट पे रहे हैं, इस क्षेत्र में रहे हैं, जो भी हमारे नेता हैं, उनके कार्यकाल में कितना विकास हुआ, किस क्षेत्र में विकास हुआ और इस बार हम आप लोग किनको सपोर्ट करेंगे, क्यों करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ हमारे भाई जुड़े हुए हैं, पहले तो हम इनका नाम जानना चाहेंगे। सर, आपका नाम क्या हुआ?
अब्दुल रहमान।
अब्दुल रहमान जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप जो है सर, ये जो पंद्रह साल की शासनकाल रही है नीतीश जी की, इसके विकास पे आप क्या बोलना चाहेंगे? कितना विकास?
देखिए, जहाँ तक विकास की बात है, नीतीश के सरकार में विकास तो पिछले दस साल पहले जो हुआ था, इस पाँच साल में वो ज़ीरो परसेंट है। इसमें करप्शन जो है कुछ ज़्यादा हो गया है, ऑफिस करप्शन जो है वो ज़्यादा हो गया है, क्योंकि इसलिए करप्शन ज़्यादा हो गया कि वो जो कोई भी आदमी, जब आदमी का रेगुलर कोई भी चीज़ होने लगता है ना, वो तानाशाही हो जाता है। तो पंद्रह साल जो हो गया ना, उसको लगता है हमको कोई हरा ही नहीं सकता, इसलिए करप्शन का करने वाले का भी मनोबल बढ़ा हुआ है। तो हमें लगता है कि सत्ता परिवर्तन होनी चाहिए थी।
अच्छा सर, आपने करप्शन की बात कही है, तो करप्शन किस क्षेत्र में है और कौन कर रहे हैं?
ऑफिस ऑफिस में, जी जी।
ऑफिस में, मतलब किस तरह?
क्राइम क्राइम जो होता है वो रेट कम हो गया है, लेकिन जो ऑफिस में जो करप्शन है, जो पैसे का जो भी है, कोई भी गरीब आदमी अगर जाए एक काम कराने के लिए तो उसका एक रेट फिक्स होता है, चाहे वो छोटा काम हो या बड़ा काम हो, उसका एक रेट फिक्स है। अगर आप रेट उस रेट पे नहीं देते हैं तो आप समझ लीजिए कि आपका काम वो कुछ कभी भी नहीं हो सकता। ये अभी सरकार का
मेरे भाई का कहने का मतलब है जो ऑफिस में कर्मचारियों की जो है अफसरशाही बोल सकते हैं इसको, अफसरशाही ज़्यादा हो चुकी है इस सरकार में। तो हम सर आपसे जो है विकास जो है आपके सूबे में किस क्षेत्र में कितना विकास हुआ?
नहीं, विकास के बारे में देखा जाए तो यहाँ ठीक ठाक रहा विकास, लेकिन हमारे गांव जो हमारा जिस गांव से हम है, उस गांव में विकास मायने नहीं रखता है। यहाँ पे सभी सब परिपूर्ण ढंग से लोग अपना कर रहे हैं काम। यहाँ पे चाहिए कि जो कैंडिडेट हो वो आना जाना उनका रेगुलर रहे। अब ये नहीं कि आप जीत गए, आप पाँच साल तक फिर आप नहीं आते हैं, तो यहाँ पे उन लोगों को, ऐसे लोगों को पसंद नहीं किया जाता है। और जो इससे पहले जो हमारे विधायक जी थे, उनके साथ कुछ कुछ लोग जो थे, अब उनके संपर्क में सिर्फ एक दो के संपर्क में सोच लिए कि पूरा गांव ही मेरे तरफ है, इसलिए इस बार उनका पत्ता भी साफ हो गया। इसलिए उनको टिकट भी जो पर पिछले जो विधायक थे अभी चंदन राम जी, इसलिए उनका जो है यही व्यवहार के लेकर के जो है दोबारा टिकट नहीं मिल पाया।
ठीक है, तो हम आपसे जानना चाहेंगे भैया, जो आप इस बार किन पार्टी के सपोर्ट में जाएंगे और क्यों जाएंगे?
तो अभी कहना मुश्किल है कि किस पार्टी में जाए, क्योंकि अभी समय है, अभी कई लोग और आना बाकी है अभी दूसरे चरण में, तो इसलिए जो है अभी कहना मुश्किल है कि किस पार्टी में जाए। लेकिन यही है कि ऑफिस में जो तानाशाही है वो अगर सरकार इस पर ध्यान दे तो ताकि गरीब लोगों के लिए कुछ भला हो सके।
तो हमारे साथ और भी भाई हैं, युवा भाई हैं, सभी यूथ क्लब में शामिल हैं और हम इनसे राय लेंगे। पहले आप अपना नाम बताएंगे सर।
मोहम्मद शादमान आलम।
अच्छा, मोहम्मद सादमान आलम जी हैं। जो शिक्षा की स्थिति है पूरे बिहार में, हम उस पर आपसे चर्चा करेंगे। जो आपके सूबे में शिक्षा की क्या स्थिति है?
शिक्षा की जो स्थिति है वो जैसा था वैसा नहीं है, ठीक है ना। अभी शिक्षा के बारे में जहाँ तक कहा जाए तो एग्ज़ाम हो या जो भी मैट्रिक का एग्ज़ाम हो या इंटर का एग्ज़ाम हो, तो चोरी तो धड़ल्ले से चलिए रहा है हर जगह। यहाँ आप खगड़िया में चले जाइए, हर जगह चोरी खुलेआम चल रहा है। और शिक्षा पे नीतीश कुमार जी जितने भी टीचर बहाल किए हैं, अभी आप मिडिल स्कूल जाके देख लीजिए या हाई स्कूल जाके देख लीजिए, जितने भी टीचर हैं दस परसेंट टीचर ही ऐसे हैं जो पढ़ा पाते हैं, बाद बाकी सिर्फ पेपर पढ़ेंगे, इधर उधर की बात, पॉलिटिक्स की बात करके टाइम काट के चले जाते हैं। शिक्षा की स्थिति तो बहुत
तो अच्छा सर, जैसे आपने टीचर की मतलब बात कही है, जो नब्बे परसेंट और दस परसेंट में आपने रखा, जो दस परसेंट ही सुयोग्य शिक्षक हैं और नाइन्टी परसेंट जो है सिर्फ टाइम पास के लिए है, ये इसके लिए है। तो इसमें सर दोषी आप किन को मानते हैं? सही में मायने में दोषी कौन है? अगर सर, शिक्षा की ये स्थिति है आपके क्षेत्र में तो दोषी कौन है इसमें?
दोषी गवर्नमेंट है, लेकिन नीतीश कुमार जी अब जो है सो जैसे शराबबंदी है, अब शराब बंद तो हो गया है, लेकिन आप बोलिए यहाँ पर हम मंगा देते हैं शराब।
मतलब कहने का मतलब जो सिर्फ शराब का ठेका बंद हुआ है, शराब जितना पहले मिल रही थी उससे कहीं ज़्यादा अभी मिल रही है।
हाँ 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 हाँ, रेट दुगुना रेट करके मिलिए रहा है।
मतलब होम डिलीवरी चालू है।
हाँ हाँ, होम डिलीवरी, आप कॉल कीजिए घर पे पहुँच जाएगा। इतना ज़्यादा मिल रहा है कि पहले से भी ज़्यादा मिल रहा है।
आपका क्या नाम है भैया?
सैयद सादाब।
अच्छा, सैयद शादाब जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आपको क्या लगता है जो कुछ विकास हुआ है ये पंद्रह साल की शासनकाल में या सिर्फ सब ढकोसला है?
सबसे पहले मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि 10 साल लालू का राज था, जिसमें जंगल राज बहुत ही ज़्यादा हो गया। तो सत्ता परिवर्तन होने के बाद आदरणीय नीतीश कुमार आया, जो पंद्रह साल रहा। शिक्षा में इतना कमी हुई कि बच्चा घर आने के बाद वो चौक चौराहे पे घूमने के लिए निकल जाता है।
नजरुल इस्लाम।
आपको क्या लगता है जो मतलब स्वास्थ्य की जो स्थिति है बिहार की, हम आपसे ये चर्चा करेंगे जो इसमें सुधार हो सकता है या मतलब पहले से कुछ बेहतर है कि क्या है, क्या स्थिति है बिहार में स्वास्थ्य?
स्वास्थ्य का हालत तो लचर है क्योंकि यहाँ पे हॉस्पिटल बहुत कम है। जिस हिसाब से कोरोना का जो केस चल रहा है, लोगों को बेड नहीं मिल पा रहा है, लोग दम तोड़ रहे हैं बेड के वजह से। इसलिए कि जो है यहाँ पे मेडिकल का अच्छा से अच्छा सुविधा होना चाहिए। हम चाहते हैं कि अगर नीतीश जी दोबारा बने तो हॉस्पिटल पे ज़्यादा ध्यान दें।